भविष्य के गर्भ में क्या छिपा है ये कोई नहीं जानता है, लेकिन भविष्य को लेकर हमेशा से चर्चा होती रही है। आज से सैकड़ों साल पहले फ्रांसीसी भविष्यवक्ता माइकल nostradamus ने दुनिया के बारे में कुछ ऐसी ही भविष्यवाणी की थी जो बाद में सच साबित हो गई। इसलिए आज पूरी दुनिया के लोग nostradamus की भविष्यवाणी पर यकीन करते हैं। भारत को लेकर भी उन्होंने कई भविष्यवाणियां की थी जो बाद में सच साबित हो गईं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में कही उनकी कई बातें सच हो गईं। आज मैं आपको यही बताने वाला हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में nostradamus ने क्या कहा था और भारत के भविष्य के बारे में उन्होंने क्या बातें लिखी थी। उससे पहले अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचते रहेंगे। भारत के वर्तमान और भविष्य के बारे में nostradamus ने क्या लिखा था, इसके लिए हम आपको चार सौ साल पीछे लेकर चलते हैं, यानी साल पंद्रह सौ पचपन में, जब nostradamus ने अपनी किताब the prophecies में यह लिखा था कि तीनों ओर महासागर से घिरे देश में एक महान शक्तिशाली व्यक्ति का जन्म होगा और उस देश का नाम हिंद महासागर से लिया जाएगा। आप समझ ही गए होंगे कि मैं हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं और nostradamus ने जिस महापुरुष की बातें की थी उनका नाम है नरेंद्र दामोदर दास मोदी। सोचिए, चार सौ साल पहले ही nostradamus ने वो सब कुछ देख लिया था और आज के वर्तमान और भविष्य की जानकारी पन्नों में दर्ज कर दी थी। nostradamus ने बताया था कि इक्कीसवीं सदी में पूरब की तरफ एशिया में एक महान नेता का जन्म होगा, जिसे पहले तो लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे, लेकिन अपने काम के कारण जल्द ही वो लोगों का चहेता बन जाएगा और आने वाले बीस साल तक वो अपने देश को नई ऊंचाइयों तक ले जाएगा। साल पंद्रह सौ पचपन में जब nostradamus की किताब प्रोफेसी सामने आई तो उसमें भविष्य की घटनाओं के बारे में बताया गया था। तो साल दो हज़ार चौदह में उनकी भविष्यवाणी भी सच साबित हुई, जब गुजरात के छोटे से गांव वडनगर में रहने वाले नरेंद्र दामोदर दास मोदी देश के प्रधानमंत्री बने।
मैं मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि।
nostradamus ने लिखा था कि देश की कमान एक ऐसे प्रभावशाली व्यक्तित्व के हाथों में होगी जो हिंदुस्तान को दुनिया के मानचित्र पर एक अलग पहचान दिलाएगा। उस व्यक्ति की आलोचना होगी, उसे कड़े विरोध का सामना करना पड़ेगा, उसके खिलाफ कई षड्यंत्र भी होंगे।
लेकिन अपनी कुशलता और दूरदृष्टि से वो तमाम बाधाओं को पार करने में सक्षम होगा। Nostradamus ने लिखा था कि वो अधेड़ उम्र का व्यक्ति बीस साल तक सत्ता पर आसीन रहेगा। इसका मतलब है कि साल दो हज़ार चौंतीस तक देश की बागडोर नरेंद्र मोदी के सशक्त हाथों में होगी और उनके निडर फैसलों से भारत दुनिया की सबसे बड़ी महाशक्ति बन जाएगा। क्योंकि जब से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने हैं, भारत में कई ऐतिहासिक निर्णय लिए गए जिसने भारत की तकदीर और तस्वीर दोनों ही बदल दी। भारतीय सेना ने देश की तरफ आंख उठाने का दुस्साहस करने वालों को बालाकोट, पी ओ के और डोकलाम सहित गालवान घाटी में भी सबक सिखा दिया। तो उनके कड़े फैसलों से भ्रष्टाचारियों को देश छोड़कर भागना पड़ा। पी एम मोदी की वजह से देश की आधी आबादी को तीन तलाक के अभिशाप से आजादी मिली। वहीं सौ करोड़ हिंदुओं के लिए अयोध्या में राम मंदिर का रास्ता भी साफ हो गया। आज पृथ्वी से लेकर चंद्रमा और मंगल तक भारत का तिरंगा लहराने लगा है। और ये सब मुमकिन हुआ उस महान राष्ट्रवादी व्यक्ति की वजह से जिसे आज हम नरेंद्र मोदी कहते हैं। Nostradamus की भविष्यवाणी आगे कहती है कि वो अधेड़ उम्र का नेता भारत ही नहीं दुनिया के कई देशों में स्वर्ण युग लेकर आएगा और पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, चीन में उसकी कीर्ति फैलेगी और उसे ग्लोबल लीडर के रूप में स्वीकार किया जाएगा। और देखिए, आज तक Nostradamus ने जितनी भी बातें लिखी और उनका जो भी अर्थ निकाला गया वो पूरी तरह से सच साबित हुआ है। तो क्या आपको यकीन है कि Nostradamus ने जो बातें कही वो कहीं ना कहीं भारत के भविष्य और वर्तमान से जुड़ी हुई है और ये सच हो सकती है?